Hello friend, welcome to study news. हाल ही में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 को अधिसूचित किया है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन। So let us start. वर्तमान में अश्विनी कुमार चौबे जी पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के मंत्री हैं। ये संशोधन नियम विशिष्ट सिंगल यूज प्लास्टिक से बनी वस्तुओं के लिए है, जिन्हें अब बैन किया जाएगा, जिनसे काफ़ी ज़्यादा प्लास्टिक pollustion होता है। इस नियम के अनुसार 1 जुलाई 2022 से इन सिंगल यूज प्लास्टिकों का निर्माण काम, इनका आयात, वितरण, बिक्री और उपयोग में लाना, ये सब प्रतिबंध रहेगा। लेकिन कंपोस्टेबल प्लास्टिक से बनी वस्तुओं पर प्रतिबंध लागू नहीं होगा। और भविष्य में अन्य प्लास्टिक वस्तुओं पर प्रतिबंध लगाने के लिए सरकार ने उद्योगों को इन नियमों का पालन करने के लिए बैन करने की तारीख से 10 वर्ष का समय दिया है। प्लास्टिक बैग की अनुमानित मोटाई जो कि वर्तमान में है वो 50 माइक्रोन की है, लेकिन आगे 30 सितंबर 2021 में इसकी मोटाई 75 माइक्रोन और 2022 में 120 माइक्रोन तक बढ़ाई जाएगी। मतलब जो प्लास्टिक भविष्य में 75 माइक्रोन और 2022 में 120 माइक्रोन से कम मोटी होगी, उनका इस्तेमाल नहीं होगा। अधिक मोटाई वाले प्लास्टिक बैग को रिसाइकलिंग करने में ज़्यादा pollustion नहीं होता और ज़्यादा मोटाई वाले प्लास्टिक का इस्तेमाल कई बार किया जा सकता है। वहीं कम मोटाई वाले प्लास्टिक का इस्तेमाल एक ही बार हो सकता है और इनको रिसाइकलिंग करने में ज़्यादा pollustion होता है। अब जानते हैं कि कंपोस्टेबल प्लास्टिक क्या है। ये प्लास्टिक मकई, आलू और टैपियोका के starch, cellulose, soya protein, lactic acid जैसी सामग्रियों से बने होते हैं। इनमें जीवाश्म ईंधन से बने प्लास्टिक की तरह विषैले पदार्थ नहीं होते हैं और कंपोस्टेबल होने या खाद में परिवर्तित होने पर ये प्लास्टिक वापस से कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और बायोमास में आसानी से विघटित हो जाते हैं। और वहीं सिंगल यूज प्लास्टिक को विघटन होने में सैकड़ों वर्ष का समय लग जाता है। वर्तमान में प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016 के अनुसार देश में 50 माइक्रोन से कम मोटाई के कैरी बैग्स और प्लास्टिक सीट्स के निर्माण, आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री और उपयोग पर प्रतिबंध है। इसके कार्यान्वयन एजेंसी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड और राज्य प्रदूषण हैं। ये निकायों के साथ प्रतिबंध की निगरानी रखेगा और उल्लंघनों की पहचान करेगा। इन नियमों का उल्लंघन होने पर पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत निर्धारित दंड दिया जाएगा। इन सिंगल यूज़ प्लास्टिक को प्रतिबंध करने के कई कारण हैं। इनका उपयोग केवल एक बार ही किया जा सकता है और इन्हें विघटित होने में सैकड़ों वर्ष का समय लगता है और ज़मीन में दफनाने के बाद विघटित होते समय इनमें से बहुत जहरीले रसायन बाहर निकलते हैं, जो पर्यावरण के लिए बहुत हानिकारक होते हैं, जो हमारे भोजन और पानी में मिलकर इंसानों को काफ़ी हानि पहुंचाते हैं और ये जीव जंतुओं को भी बहुत हानि पहुंचाते हैं। सिंगल यूज़ प्लास्टिक वस्तुओं के कारण उत्पन्न होने वाले pollustion से आज सभी देशों के सामने एक महत्वपूर्ण और गंभीर पर्यावरणीय चुनौती बन गई है। आंकड़ों के अनुसार केवल भारत में हर वर्ष पैदा होने वाले लगभग 9 मिलियन टन प्लास्टिक कचरे में से तिरालीस परसेंट केवल सिंगल यूज़ प्लास्टिक होते हैं। वर्ष 2018 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा भारतीय प्रधानमंत्री को वर्ष 2022 तक सभी सिंगल यूज़ प्लास्टिक को ख़त्म करने का संकल्प लेने के लिए चैंपियंस ऑफ द अर्थ के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। भारत में सिंगल यूज़ प्लास्टिक को ख़त्म करने के लिए कई अभियान चलाए जा रहे हैं, जिसमें से स्वच्छ भारत मिशन, India plastic pact और भी कई सारे अभियान चल रहे हैं। तो ये थी प्लास्टिक प्रबंधन संशोधन नियम 2021 से जुड़ी कुछ important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.